दोस्तों, आज आठ मार्च है और आज का दिन international womens day मतलब महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। लेकिन आपको शायद ये पता नहीं होगा कि अपनी देश में शायद हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ है, आज़ादी के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि लड़कों की संख्या लड़कियों से कम हो गई है और लड़कियों की संख्या लड़कों से ज़्यादा हो गई है। मतलब सेक्स रेशियो अच्छा हो गया है। उन्नीस सौ छियालीस में लड़कियों की संख्या एक हज़ार लड़कों पर नौ सौ छियालीस हुआ करती थी, मतलब लड़कियां कम थीं। दो हज़ार पंद्रह में ये संख्या बढ़कर नौ सौ इक्यानवे हो गई, मतलब एक हज़ार लड़कों पर हर एक हज़ार लड़कों पर लड़कियों की संख्या नौ सौ इक्यानवे हो गई, मतलब काफ़ी हद तक सेक्स रेशियो अच्छा हो गया था। लेकिन गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीम्स चलाई हुई थी जो सेक्स रेशियो को अच्छा करने के लिए थी, जैसे कि आपने सुना होगा सुकन्या समृद्धि योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। इन स्कीम्स ने बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाया और आज जब दो हज़ार बाईस में इकोनॉमिक सर्वे हुआ तो उसमें रिजल्ट में आया कि लड़कियों की संख्या एक हज़ार बीस हो गई है एक हज़ार लड़कों पर, मतलब हर एक हज़ार लड़कों पर लड़कियों की संख्या एक हज़ार बीस हो गई है, मतलब सेक्स रेशियो अच्छा हो गया है। अब लड़कियां ज़्यादा हो गई हैं लड़कों से। तो दोस्त, अगर आगे भी बना रहा ऐसा तो शायद गवर्नमेंट के लिए बहुत अच्छी उपलब्धि होगी। और गवर्नमेंट ने ये जो स्कीम चला रखी है, सुकन्या समृद्धि योजना या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इनका महत्व कम रह जाएगा और ये धीरे धीरे स्कीम्स बंद हो सकती हैं आगे। आज लड़कियां हर क्षेत्र में आगे जा रही हैं, बिजनेस में आगे जा रही हैं, पढ़ाई में आगे जा रही हैं, फाइटर जेट्स उड़ा रही हैं और आज संख्या में भी आगे चली गई हैं। हर एक हज़ार लड़कों पर लड़कियों की संख्या एक हज़ार बीस हो गई है। लेकिन लड़कों को असुरक्षित महसूस करने की ज़रूरत नहीं है, लड़कियां ज़्यादा हैं, रहनी चाहिए ज़्यादा, क्योंकि लड़के लड़कियां जब बराबर रहेंगे तभी तो यार सबका जोड़ा बन पाएगा। करेक्ट। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, महिला दिवस के उपलक्ष्य में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हर उस लेडी को ये मैसेज भेजिए जो आपसे टच में है। सारी महिलाओं को ये मैसेज भेजिए और उनको बताइए कि ये हमारे लिए काफ़ी उपलब्धि की बात है। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद।